हेलो एस्पायरेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग? I hope कि आपका प्री निकल गया है। और प्री में निकलने का मतलब क्या है, आपका आंसर की के अकॉर्डिंग, आपका जो आंसर की के अकॉर्डिंग कितना नंबर बन रहा है, रॉ स्कोर 130 के अप्रॉक्स बन रहा है, ठीक है ना। अगर इतना बन रहा है तो आपका कोई भी माइकलाल you are से नहीं रोक पाएगा। और इसी हिसाब से कैटेगरी के हिसाब से ओबीसी का भी इतना ही मानो, और ईडब्ल्यूएस का 2 नंबर कम कर लो, ठीक है, 2-3 नंबर कम कर लो ईडब्ल्यूएस का, बाकी एस सी एस टी के तो भाई 15 नंबर कम करो अप्रॉक्स, ठीक है। चलो हम लोग बात करते हैं कि भाई अब मेंस की तैयारी करनी है। मेंस में पिछली बार की तरह नहीं है, इस बार ओनली 7500 वैकेंसी है, तो हमें हर कदम फूक फूक रख कर रखना पड़ेगा। और इसमें 90% रिपीटर बच्चा है जो 2022 वाला है, तो इस बात को भी देखना पड़ेगा। 2022 सीजन में जिसे पी एस ए पोस्ट मिली है या नॉर्मल पोस्ट मिली है, उन सबको इंस्पेक्टर पोस्ट चाहिए अब की बार, तो ठीक है। तो उन, तो लगभग वही फॉर्म भरा हुआ है 90%। अब बचे हैं 10% में आप लोग, अब सोच लो आपकी औकात कितनी है। तो इसलिए भाई मैं, मैं आपके लिए लेकर आया हूँ रामबाण, मतलब 2022 वाला जो मेंस हुआ था उसके अकॉर्डिंग टॉपिक वाइज वेटेज लेकर आया हूँ, इंग्लिश का, मैथ का, जीएस का, सबका लेकर आया हूँ, ठीक है ना। चलो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो भाई किसमें कितना फोकस आपको करना है। सबसे पहले जो है आपका टॉपिक पैसेज कंप्रहेंशन। भाई कितने क्वेश्चन आए, 12 क्वेश्चन के अप्रॉक्स आ रहे थे, समझ रहे हो ना, 12 क्वेश्चन के अप्रॉक्स आ रहे थे। तो आप समझ सकते हो कि कितना वेटेज है किसका, आपका कंप्रहेंशन का, पैसेज का। तो भाई इसमें हाईलाइट कर लो, स्टार लगा लो, लिख लो, कॉपी में पेन से लिख लो, ठीक है, ध्यान से। क्या कि भैया हमको गलती से भी कंप्रहेंशन को नहीं छोड़ना है, कंप्रहेंशन को छोड़ना ही नहीं है, क्योंकि 12 क्वेश्चन का वेटेज है, ठीक है ना। 45 में 12 क्वेश्चन बहुत होता है यार। अब आओ, अब देखो पी क्यू आर एस को अगर हम देख लें, पी क्यू आर एस के 6 क्वेश्चन रहे, पी क्यू आर एस के कितने रहे, 6 क्वेश्चन रहे, और क्लोज टेस्ट के कुल मिला के कितने रहे, 4 क्वेश्चन। और अगर इनको मिला दे तो 22 क्वेश्चन का वेटेज रहा है केवल सिर्फ और सिर्फ रीडिंग पार्ट से। इस बात का बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है यार, रीडिंग पार्ट से बहुत, ठीक है। अच्छा, रीडिंग पार्ट के सोर्सेस कौन कौन से हैं? अब देखो यार, 22 आउट ऑफ 45 नंबर, तो भाई बहुत बड़ा स्कोर है, लगभग कितना है यार, देख लो 22.5 होता आपका 50% के अप्रॉक्स, ठीक है ना, 22 नंबर है यार, बहुत होता है 22 क्वेश्चन। चलो अब अगर हम बात करते हैं इसको सुधारने के तरीके, तो भाई एक है मनीषा बंसल की जो बुक आती है cloze test P Q R S वाली, उसको ले सकते हो P Q R S cloze test करने के लिए। और एक अभी उन्होंने लॉन्च किया है रैंकर्स गुरुकुल वालों ने, आ, क्या बोलते हैं उसको, कंप्रेंशन क्रांति, क्या बोलते हैं उसको, एक सर है इंग्लिश वाले सर, जानते होंगे आप, तो उन्होंने लॉन्च किया कंप्रेंशन क्रांति, उसको ले सकते हो क्योंकि उसमें ये तीनों चीज़ें हैं, ठीक है ना, पैसेज, क्लोज टेस्ट और पी क्यू आर एस। इसके अलावा या तो फिर कोई पिनाकल है या फिर किरण पब्लिकेशन की प्रीवियस ईयर है, तो वहाँ से आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हो। तो भाई सीधी बात है, इसको इग्नोर नहीं करना है, रीडिंग अच्छी करना है। चलो अच्छा, इसके अलावा और तरीके, अगर आपने पी, आपने प्रीवियस ईयर कर लिया तब आप आप कोई नॉवेल पढ़ सकते हो अगर टाइम मिले तो, आप कोई एन सी ई आर टी पढ़ सकते हो, और अगर और टाइम मिले तो आप द हिंदू पढ़ सकते हो, जिसमें जिसका इंटरेस्ट वो आप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन P V, P Y Q आपको करना ही करना है। और बुक भी मैंने बता दी, तीन बुक बताई आपको मैंने, दो तीन बुक आप उनसे भी कर सकते हो। अब देखो समझो इस बात को, फिल इन द ब्लैंक्स की बात करते हैं। तो ये देखो फिल इन द ब्लैंक्स से आपके चार क्वेश्चन के अप्रॉक्स बने हैं न, आपका जो voice, active voice, passive voice, उससे तीन क्वेश्चन अप्रॉक्स आए, तो इनको आपको करना ही पड़ेगा। नरेशन को आपको तीन क्वेश्चन, इनको आप छोड़ नहीं सकते क्योंकि कोई नहीं छोड़ता है तो आपको भी नहीं छोड़ना है गलती से भी। एरर स्पॉटिंग आपके दो क्वेश्चन है। सेंटेंस इंप्रूवमेंट में आपका कितना हो जाएगा, एक क्वेश्चन है। तो ग्रामर के कुल हिसाब से तेरह क्वेश्चन है पैंतालीस में से। आप समझो बाईस क्वेश्चन हो गए आपके रीडिंग पार्ट से, तेरह क्वेश्चन हो गए आपके ग्रामर पार्ट से। और जो वोकैब का पार्ट है उसको देख लेते हैं। इडियम फ्रेजेस, देखो इडियम एंड फ्रेजेस से दो क्वेश्चन, दो इडियम के, दो आपके वन वर्ड के, दो स्पेलिंग के, दो एंटोनिम सिनोनिम, सॉरी ठीक है, दो एंटोनिम, एक सिनोनिम एंड एक होमोनिम। होमोनिम क्या होता है इस बात को समझ लेते हैं। जैसे मैंने आपसे कहा जिनका दिखने में आपको सेम लगते हैं, ठीक है, मैंने आपसे जैसे कह दिया आ, मतलब जो वर्ड दिखने में आपको सेम दिखे, ठीक है ना, पर उनकी दोनों की मीनिंग अलग अलग हो तो होमोनिम कहलाते हैं, ठीक है। हाँ जैसे चलो दिख गया ए सी I T E एक होता है, एक होता है एस I T E और एक होता है S I G S T, तो ये इन तीनों की मीनिंग अलग अलग। जैसे फॉर एग्जांपल आपने पढ़ा होगा A L T A R, A L T E R, ठीक है ना, इन दोनों की मीनिंग अलग अलग होती है, तो ये आपके होमोनिम कहलाते हैं, ठीक है। चलो ये आपका भी एक क्वेश्चन आया था उसका होमोनिम से भी, ठीक है। चलो इस बात को समझो, तो ग्रामर से आपके सॉरी वोकैब से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, अप्रॉक्स दस क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है ना, आपके अप्रॉक्स दस क्वेश्चन आ रहे हैं। तो कुल मिला के टोटल कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, आप कहेंगे सर 45 क्वेश्चन आ रहे हैं टोटल। ये पूरा समझ में आ गया खेल। तो किस पे कितना फोकस करना है आपको देखना होगा, ठीक है ना, क्योंकि वोकैब ऐसी चीज़ है ना, देखो समझो इस बात को, वोकैब ऐसी चीज़ है, देखो चले तो चाँद तक और ना चले तो शाम तक, ठीक है, चले तो चाँद तक और ना चले तो शाम तक। तो भाई तो, तो बचा क्या, आपको इम्प्रूव करना है आपको रीडिंग पार्ट अच्छे वाला, और ग्रामर में छोड़ना ही नहीं, तेरह के तेरह और वो बाईस के बाईस लपेटने ही लपेटने हैं। और वोकैब में एक दो छूट गए, तीन चार छूट गए, मान लो दस क्वेश्चन में पांच क्वेश्चन भी हो गए, तो चालीस के आसपास सबको सही करना ही करना है। और अगर इजी आ गई पीवी क्या नाम, पी वाई क्यू की आ गई वोकैब, तो आपको क्या हो जाएगा, आपको पैंतालीस में पैंतालीस खींचने हैं। तो जो ए I one था उसके एक सौ पैंतीस आउट ऑफ एक सौ पैंतीस नंबर थे किसमें, इंग्लिश में, मोहित के, ठीक है। चलो समझो इस बात को। चलो अब बात करते हैं मैथ की, ठीक है, मैथ की बात करें क्वांट सेक्शन की, topic wise weightage in CGL mains की बात करें, देखो ज्योमेट्री से आपके आए थे तीन क्वेश्चन। अब देखो किस किस चैप्टर को कितना वेटेज देना ये इंपॉर्टेंट है यार, ठीक है। तो मेंसुरेशन के आपके आए थे साहब तीन क्वेश्चन, मेंसुरेशन कितने आए थे आपके, तीन क्वेश्चन आए थे आपके। And trigonometry and height and distance दोनों को मिला दिया इन्होंने, तो क्या है आपके तीन क्वेश्चन आए थे इसके भी। Number system, LCM, HCF, इसके भी तीन क्वेश्चन अप्रॉक्स आए थे। अलजेब्रा को दो क्वेश्चन आए थे, छोड़ नहीं सकते आप। स्टैटिक्स को भी छोड़ नहीं सकते, जो आप प्री में छोड़ के चले जाते हो गलती से, ठीक है ना, दो क्वेश्चन आए थे। सिंप्लीफिकेशन के आपके कितने आए थे, दो क्वेश्चन आए थे। प्रॉफिट एंड लॉस डिस्काउंट के आपके दो क्वेश्चन आए थे। सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट के आपके दो क्वेश्चन आए थे, दोनों मिला के, ठीक है ना, एसआई और सीआई के दोनों। देखो रेशियो, प्रोपोर्शन, पार्टनरशिप, एज, इन सबको मिला के आपका कितना आया था, दो क्वेश्चन आया था। परसेंटेज में से कितने क्वेश्चन आए थे, आपने कहा एक। मिक्सचर एलिगेशन से एक question, time speed distance race कुल मिला के एक क्वेश्चन, टाइम एंड वर्क से एक क्वेश्चन, एवरेज से एक क्वेश्चन, प्रोबेबिलिटी से एक क्वेश्चन, ध्यान रखना प्रोबेबिलिटी भी आई है इसमें, ध्यान रखना, ठीक है। तो कुल मिला के टोटल थर्टी क्वेश्चन आपके आएंगे मेंस में। तो आप एक बार फिर से देख सकते हो कि कहाँ से क्या क्या पूछ रहा है, कितना वेटेज है किस चैप्टर का, किस चैप्टर को कितना देना है, ठीक है ना। इसी को बोलते हैं वैल्यू फॉर मनी भाई। अब बात करते हैं आपका, देखो अब बचा आपका रीजनिंग बचा और जीएस बचा। आइए रीजनिंग की बात कर लेते हैं। रीजनिंग में सबसे पहला चैप्टर कोडिंग डिकोडिंग। तो भाई कोडिंग डिकोडिंग से आपको पता है दो क्वेश्चन आए, देखो ऑड वन आउट से आपके दो क्वेश्चन आए हैं। ऑड वन आउट आपका ये वाला फिगर वाला है, ठीक है ना, फिगर वाले से भी आपके दो क्वेश्चन अलग से आए हैं, ठीक है। चलो एनालॉजी से आपके दो क्वेश्चन आए हैं, डाटा सफिशिएंसी से दो क्वेश्चन और ब्लड रिलेशन से आपके दो question approx. Figure series and completion के आपके क्या आ जाएगा, ये देखो चार फिगर दिए रहेंगे या तीन फिगर दिए रहेंगे, चौथा उसे कंप्लीट करो, ये फिगर सीरीज वाले क्वेश्चन होते हैं या फिर उसे कंप्लीशन वाले बोल सकते हो, तो आपका आंसर दो आ जाएगा। दो क्वेश्चन आए हैं फिगर सीरीज के ऊपर से। ओके, स्टेटमेंट एंड इंटरफेरेंस, इसमें ये वाला आया था, याद रखना, स्टेटमेंट एंड इन्फ्रेंस भी आया था एक क्वेश्चन, और स्टेटमेंट एंड कॉज भी आया था, एंड स्टेटमेंट कंक्लूजन तो आप करते ही है, ठीक है। चलो कॉज एंड इफेक्ट भी आया था भाई साहब, इस बात का ध्यान रखना। ये सारे के सारे टॉपिक जो हैं, ठीक है ना, ये आपका अभी तक एसएससी में नहीं पूछा करता था, अब पूछ रहा है तो इनको ज़रूर देख के जाना, इसलिए मैं पहले बता दे रहा हूँ आपको। आप कभी भी जब मैदान में उतरते हैं तो बिना दुश्मन को जाने नहीं उतरते, वरना आपकी हार निश्चित है। तो इसलिए अपने अल्लाह, क्या नाम है, अपने गॉड का नाम लीजिए, अल्लाह क्या नाम, अल्लाह का नाम लीजिए, और क्या करेंगे, बस कूद पड़ेंगे मैदान में, ठीक है।
हर चीज़ तैयार करके। साइन चेंज वाला जो क्वेश्चन आता है आपको पता है कि जिसमें प्लस को माइनस कर दो, माइनस को इंटू कर दो, उसके बाद बताओ कि कौन सा आंसर सही होगा, ठीक है, उसको साइन चेंज वाला क्वेश्चन बोलते हैं। आंसर क्या हो जाएगा, वन। मैथमेटिकल ऑपरेशन क्या हो जाएगा आपका, वन, ठीक है। लेटर्स मीनिंगफुल अरेंजमेंट क्या हो जाएगा आपका, एक क्वेश्चन आया था। लेटर सीरीज से एक क्वेश्चन आया था, नंबर सीरीज से क्वेश्चन आया था, एम्बेडेड फिगर से भी एक क्वेश्चन आया था, ठीक है ना। मिरर आपका क्या नाम सिलॉक से आया था आपका, और क्या नाम मिरर वाटर इमेज क्या हो जाएगा आपका। पेपर कटिंग फोल्डिंग से एक क्वेश्चन अप्रॉक्स आ रहा है, फिगर एनालॉजी एक क्वेश्चन, सिटिंग अरेंजमेंट एक question, and order and ranking या, या इनइक्वालिटी, कहीं पर इनइक्वालिटी पूछा है, कहीं पर ऑर्डर रैंकिंग पूछा है, तो कुल मिला के इस तरह आपके थर्टी क्वेश्चन बन जाते हैं। I hope कि समझ में आया होगा। थर्टी क्वेश्चन का पूरा का पूरा काट छाट के मैंने आपको बता दिया। अब आपको है कि किस चैप्टर को कितना देना है, इतने समझदार आप हो जो कि आपका प्री निकल चुका है, आप ग्रेजुएशन क्रॉस करके आए हो, तो मैं इस बात को समझता हूँ कि आपको किस चैप्टर को कितना क्वेश्चन, कितना आवर देने हैं, कितने क्वेश्चन तैयार करने हैं, प्रैक्टिस किस हिसाब से करनी है, ठीक है। चलो अब है जीए की बात करते हैं। Topic wise weightage in CGL mains. अगर मैं बात करूं करंट अफेयर से कितने क्वेश्चन आ रहे थे, चार से पांच क्वेश्चन आ रहे थे, इस बात को ध्यान रखना। स्टैटिक जीके की कितने हैं क्वेश्चन, तीन से चार क्वेश्चन है, बहुत कम स्टैटिक जीके पूछ रहा था। बायोलॉजी के जो क्वेश्चन आए हैं वो तीन से चार आए हैं, वेटेज देख लो, जितना स्टैटिक जीके प्री में स्टैटिक जीके पूछता है बारह से पंद्रह क्वेश्चन, जबकि वही मेंस में घुस जाता है तीन से चार क्वेश्चन में। बायोलॉजी, पॉलिटी, हिस्ट्री देखो दो से तीन, तीन से चार, दो से तीन, तीन से चार, फिजिक्स में भी दो से तीन, तो समझ लो जो चैप्टर वाले हैं उनमें ज़्यादा फोकस करते हैं, डीप क्वेश्चन पूछने की कोशिश की है, स्टैटिक में ज़्यादा डीप नहीं पूछा है, स्टैटिक में पूछा ही नहीं ज़्यादा। उसके बाद केमिस्ट्री में आपके एक से दो क्वेश्चन पूछे हैं और इकोनॉमिक्स में आपके एक सौ दो क्वेश्चन, तो इस प्रकार से आपके टोटल ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हो जाते हैं। अगर मैं आपसे बात करूं तो मैथ में आपको दिखे तीस क्वेश्चन, रीजनिंग में दिखे आपको तीस क्वेश्चन, इंग्लिश में आपको दिखे पैंतालीस क्वेश्चन और जीएस में क्वेश्चन दिखे आपके पच्चीस क्वेश्चन। तो आप देखो मैथ और रीजनिंग को एक साथ मिलाकर इनका कट ऑफ अलग बनता है, इसको कट ऑफ क्रॉस करना पड़ता है, ठीक है, और इंग्लिश और जीएस का अलग से कट ऑफ बनता है, तो इसको आपको अलग से क्रॉस करना पड़ता है, ठीक है। चलो इस बात को समझ लो और कट ऑफ की चिंता मत करो, अगर आपका प्री निकला है तो कट ऑफ बहुत ईजिली निकल आएगा, कट ऑफ इतना नहीं जाता। इसके साथ में मेंस में एक अलग से पेपर होता है कंप्यूटर वाला, इसमें है नहीं कंप्यूटर वाला। इसके बाद एक पेपर अलग से होगा, क्या नाम है, कंप्यूटर का, तो कंप्यूटर को आपको अलग से पढ़ना है, इस बात को अलग से ध्यान रखना।
ठीक है, ये फर्स्ट शिफ्ट में ही होगा। उसके बाद आपको थोड़ा देर का गैप दिया जाएगा, उसके बाद फिर आपको बुलाया जाएगा टाइपिंग के लिए, ठीक है ना। Typing is different and computer is different. Computer में आपके 20 क्वेश्चन आएंगे, इस बात को नोट कर लेना, ठीक है। इसका कट ऑफ अलग से जाता है कंप्यूटर का, और टाइपिंग का कट ऑफ अलग जाएगा, ठीक है ना। टाइपिंग में आपको अगर 5% जनरल के लिए अलाउ है एरर, और 7% शायद ई डब्ल्यू एस के लिए या फिर ओ बी सी के लिए अलाउ है, ठीक है। और ये तो हुई आपकी सी पी टी पोस्ट के लिए। और ओ आर आर पोस्ट के लिए 20% अलाउ है शायद आपका भी, हाँ 20% अलाउ है जनरल के लिए, और 25% अलाउ है O B C and E W S के लिए, ठीक है। 30% एस सी के लिए कर लो, ठीक है, एस सी एस टी के लिए। तो कुल मिला के ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर नई चीज़ समझ में आई तो मुझे कमेंट बताओ, उसके ऊपर मैं पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा। I hope कि ये चीज़ें थोड़ी बहुत क्लियर हुई होंगी। अब आपको पढ़ना क्या है, क्या नहीं पढ़ना है, उसके लिए मैं आपको, अच्छा अगर इसका सोर्सेज की बात करोगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि किस चीज़ के लिए, फिजिक्स के लिए क्या रेफर करूं, केमिस्ट्री के लिए क्या रेफर करूं, क्या कोई कोर्स परचेज करूं ना परचेज करूं, इन सब डाउट को सॉल्व कर दूंगा मैं। पर उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कमेंट में मुझे डाउट बताने पड़ेंगे क्या क्या डाउट्स हैं। ओके, चलो बिना, और मेरा टेलीग्राम है, ठीक है, क्या टेलीग्राम है, next officer by Sajid sir, मैं लिंक दे दूंगा इसको, ठीक है, मैं लिंक दे दूंगा। क्या करूंगा, आपको मैं लिंक दे दूंगा, next officer by Sajid sir, यही है आपका टैग, इससे आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हैं। मैं लिंक कमेंट सेक्शन में या फिर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, don't worry about it. चलो, और इस, इसकी पीडीएफ भी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा इसी टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना। और टेलीग्राम में हज़ारों फ्री पीडीएफ पड़ी हुई हैं जो अलग-अलग टीचर अपने प्लेटफॉर्म में डाल देते हैं टेलीग्राम में, फ्री ऑफ कॉस्ट वाली, ठीक है, वही मैं उठा के इसमें डाल देता हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को भटकना ना पड़े अलग-अलग टीचर से। मैं, मैं वही काम आपके लिए एक प्लेटफॉर्म पे करता हूँ। चलो, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप गलती से आ गए थे इस चैनल पे और यहाँ तक पहुँच गए हो तो ये गलती दोबारा ना हो, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, शब्बा खैर, जो भी समझो, जय हिंद।